हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दोस्तों सैमसंग की तरफ से दो बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन्स। एक है Galaxy F13, F13 और दूसरा है दोस्तों Galaxy A13। तो दोस्तों ये दोनों ही सैमसंग ने लॉन्च किए हैं और प्राइस में जो दोस्तों है इन दोनों में 2000 का फ़र्क है। F13 भी हाल ही में लॉन्च हो गया है दोस्तों 12,000 का और A13 आपको मिलता है दोस्तों 14-15 हज़ार के आसपास। तो दोनों में 2000 का फ़र्क है। F13 जो है दोस्तों F13 सस्ता है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोस्तों आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। ऑनलाइन दोस्तों जो है कई बार फ़ोन्स के रेट जो है काफ़ी कम हो जाते हैं, कई बार सेल लग जाती है, हो सकता है ये दोनों आपको और भी सस्ते मिल जाएँ। तो लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं दोस्तों अगर आप बारह हज़ार खर्च करते हैं तो F13 के साथ क्या क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है ऊपर की तरफ लगा हुआ, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर यूज़र मैनुअल है दोस्तों, कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता। इसके बाद मिलता है फ़ोन एक रैपर के अंदर, टाइप सी केबल दी गई है दोस्तों, लेंथ और क्वालिटी इस केबल की काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जो कि दोस्तों 15 वॉट का चार्जर है। तो चार्जर आपको 15 वॉट का मिल जाता है, फास्ट है दोस्तों, एडेप्टिव फास्ट चार्जिंग इसके अंदर आपको दी गई है। तो दोस्तों ये सारा सामान तो आपको मिलता है अगर आप बारह हज़ार खर्च करते हैं, ट्वेल्व थाउजेंड F13 पे। चलिए देखते हैं अगर आप 2000 और बढ़ा लेते हैं अपना बजट तो 14,000 में A13 के साथ क्या क्या दिया गया है, A13 के साथ कितना फ़र्क मिलता है आपको। तो दोस्तों जैसे ही आप इसको अनबॉक्स करते हैं पैकिंग बिल्कुल सेम है दोनों की। सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिल जाता है जिसमें उसी तरीके से एक सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ है, यूज़र मैनुअल है, कवर इसके साथ भी नहीं है, भले इसका प्राइस 2000 ज़्यादा है। इसके बाद मिलता है फ़ोन एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उसी तरीके से एक केबल मिल जाती है पैकिंग के अंदर, टाइप सी केबल है इसके साथ भी। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में वही चार्जर जो आपको 15 वॉट का मिल जाता है दोस्तों। तो 15 वॉट के चार्जर दिए गए हैं दोनों ही फ़ोन्स के साथ। दोस्तों बॉक्स के अंदर जो आपको कंटेंट्स मिलते हैं दोनों के साथ ही एक जैसे मिल जाते हैं, बिल्कुल भी आपको बहुत बड़ा मेजर फ़र्क देखने को नहीं मिलता। केबल की क्वालिटी, चार्जर बिल्कुल सेम है, तो इस चीज़ में तो दोनों एक जैसे हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो ब्लैक टाइप का कलर दोस्तों आप A13 का देख सकते हैं, A13 का कैसा लग रहा है। और राइट साइड पर आपको दोस्तों काफ़ी बढ़िया कलर में मिल जाता है F13। वैसे A13 के भी दोस्तों दूसरे और कलर्स भी आते हैं, लेकिन इन दोनों फ़ोन्स के अंदर जो सबसे बड़ा फ़र्क है वो है डिज़ाइन की क्वालिटी को लेकर। देखिए दोस्तों A13 जो है शाइनी डिज़ाइन के साथ आता है, ग्लॉसी डिज़ाइन है इसका। दूसरी तरफ F13 का जो बैक पैनल है दोस्तों ये आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का मिलता है, तो इसके अंदर आपको डिज़ाइन थोड़ा ऐसा मिल जाता है जिस पे स्क्रैचेस नहीं आएंगे। और A13 का जो दोस्तों बैक पैनल है A13 का, इस पे स्क्रैचेस आसानी से आ जाएंगे। तो दोस्तों डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है F13 के अंदर। F13 के अंदर डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया है। और वैसे मुझे दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर पैटर्न ज़्यादा बढ़िया लग रहा है A13 का, लेकिन क्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वजह से F13 मुझे ज़्यादा बढ़िया लगा। आपको फिर भी दोस्तों इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ जो मिलता है बिल्कुल सेम मिल जाता है 6.6 इंचेस का। तो डिस्प्ले साइज़ को लेकर दोनों एक जैसे हैं। और दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको आईपीएस डिस्प्ले दी गई है। तो डिस्प्ले की जो दोस्तों क्वालिटी है वो भी दोनों के अंदर आपको बिल्कुल एक जैसे मिल जाती है।
ऐसा नहीं है कि इसके अंदर आपको जो है एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, तो डिस्प्ले की जो दोस्तों क्वालिटी है दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको बिल्कुल एक जैसी दी गई है। यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको बिल्कुल एक जैसा मिल जाता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको दोस्तों सैमसंग का वन you आई दिया गया है, तो चलाने में दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स बहुत ही ज़्यादा कमाल के लगते हैं। मुझे पर्सनली सैमसंग का वन you आई काफ़ी ज़्यादा पसंद है, एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया लगता है यूज़ करने का फ़ोन को। बाकी दोस्तों ये आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है। और दोस्तों फ्रंट से तो देखने में दोनों ही फ़ोन्स बिल्कुल एक जैसे ही लग रहे हैं, क्योंकि दोस्तों डिस्प्ले के अंदर जो आपको डिज़ाइन मिलता है डिस्प्ले का वो दोनों के अंदर एक जैसे मिल जाता है नॉच वाला। और दोस्तों यूज़र इंटरफेस भी बिल्कुल सेम है, तो इस चीज़ को लेकर दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स बिल्कुल सेम हैं। चलिए अब दोस्तों डिस्प्ले की जो दोस्तों क्वालिटी है वो मैं आपको बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके दोनों की एक करीब से दिखा देता हूँ कि कलर्स वगैरह में कैसे हैं, कौन सा फ़ोन ज़्यादा बढ़िया है या फिर इन दोनों फ़ोन्स के अंदर कोई फ़र्क है या फिर नहीं। तो दोस्तों डिस्प्ले का डिज़ाइन भी सेम है, एजिस बेजल्स भी आपको बिल्कुल एक जैसे मिल जाते हैं और डिस्प्ले की जो दोस्तों क्वालिटी है वो भी आपको बिल्कुल एक जैसी ही दी गई है। ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा कोई मेजर फ़र्क हो, जैसे कोई इन दोनों में से कोई बढ़िया हो, ऐसा कोई चीज़ आपको देखने को नहीं मिलती। दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी दी गई है अच्छी मिल जाती है और दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको एक जैसी दी गई है। तो इस चीज़ को लेकर भी दोस्तों दोनों फ़ोन्स बिल्कुल एक जैसे हैं, तो इतना बड़ा फ़र्क आपको मेजर फ़र्क देखने को नहीं मिलता। लेफ्ट साइड पर दोनों में सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं दोनों फ़ोन्स के अंदर आप। और ये दोस्तों दोनों फ़ोन्स फोर जी हैं, फाइव जी नहीं हैं। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है बिल्कुल सेम जगह पर। टाइप सी पोर्ट है दोनों में। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में आपको साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर, तो इस चीज़ को लेकर दोनों बिल्कुल सेम है। ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है दोनों के अंदर। अब दोस्तों दोनों में प्राइस में तो 2000 का फ़र्क है, ए तेरह जो है महंगा है, लेकिन दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की internal storage, four G B RAM है, sixty four G B internal storage है, तो इस चीज़ को लेकर भी दोनों एक जैसे हैं। दोनों फ़ोन्स के अंदर दोस्तों आपको one U I four point one version मिल जाता है, तो ये चीज़ भी दोनों के अंदर आपको एक जैसी मिल जाती है। और एंड्रॉइड का दोनों के अंदर लेटेस्ट वर्जन दिया गया है एंड्रॉइड ट्वेल्व, तो इस चीज़ को लेकर भी दोनों फ़ोन्स एक जैसे हैं, काफ़ी बढ़िया हैं। इसी के साथ दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको एक्सिनोस का 850 प्रोसेसर दिया गया है। अब अगर आप एक थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको दोस्तों नॉर्मल चाहिए, तो दोस्तों इन दोनों के अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही फ़ोन खरीदना है, मल्टीटास्किंग आपको बहुत ज़्यादा करनी है या फिर गेमिंग करनी है, तो दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा इस बजट में आपको और दूसरे ऑप्शंस भी देखने को मिल जाते हैं ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर वाले, तो आप उनको भी एक बार चेकआउट कर सकते हैं। चैनल में बहुत सारी वीडियोज़ हैं और दूसरे स्मार्टफोन्स की। अगर आपको दोस्तों गेम वगैरह खेलने के लिए फ़ोन लेना है, नॉर्मल यूज़ के हिसाब से दोनों एक जैसे हैं, दोनों के अंदर आपको बहुत बड़ा मेजर फ़र्क देखने को नहीं मिलता। एक्सिनोस का 850 प्रोसेसर इन दोनों के अंदर आपको दिया गया है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो बैटरी को लेकर फ़र्क है इन दोनों में। ए तेरह के अंदर दोस्तों आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है और एफ तेरह के अंदर दोस्तों आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। अब दोस्तों बैटरी बैकअप अगर आपको बहुत बढ़िया चाहिए तो वैसे तो दोनों ही काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन F13 के अंदर दोस्तों आपको एफ तेरह में बैटरी बैकअप और ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा। इसके अंदर आपको बैटरी और ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। दोस्तों दोनों फ़ोन्स को मैंने एक साथ रीस्टार्ट किया है, देखते हैं कितना टाइम लगता है रीस्टार्ट होने में इन दोनों फ़ोन्स को, कौन सा फ़ोन जो है ज़्यादा टाइम लगाता है। वैसे अभी तक तो दोनों ही फ़ोन्स में काफ़ी ज़्यादा ही टाइम हो गया।
और दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको मेजर फ़र्क देखने को नहीं मिलता स्पीड को लेकर, दोनों ही फ़ोन्स लगभग एक जैसे ही हैं। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो दोस्तों दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको बैक साइड पर जो है मेन कैमरा मिलता है फिफ्टी एम पी, पचास मेगापिक्सल। वैसे चार कैमरे दिए गए हैं A13 के अंदर और तीन कैमरे आपको मिलते हैं F13 के अंदर। परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको बहुत बड़ा मेजर फ़र्क कैमरे को लेकर देखने को नहीं मिलता। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको F13, A13 दोनों ही के अंदर काफ़ी कमाल की मिल जाती है, काफ़ी अच्छे कैमरे दिए गए हैं दोस्तों। और दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स लगभग एक जैसे हैं इस चीज़ को लेकर भी। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर एक और चीज़ के अंदर आपको फ़र्क मिलता है, एक तो बैटरी के अंदर, दूसरा A13 की जो दोस्तों इन हैंड फील है ये थोड़ा सा ज़्यादा स्लिम है, ज़्यादा पतला है दोस्तों। इसका डिज़ाइन जो है थोड़ा सा आपको डिफरेंट मिल जाता है, इस वजह से दोस्तों A13 आपको थोड़ा स्लिम मिलता है। अगर आपको पतले फ़ोन्स पसंद हैं तो A13 आपके लिए थोड़ा और ज़्यादा बढ़िया रहेगा दोस्तों, थोड़ा ये ज़्यादा स्लिम भी है, हल्का सा लाइट वेट भी ज़्यादा है। तो दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स में डिस्प्ले की क्वालिटी सेम है, दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको कैमरा अच्छा मिल जाता है, रैम और स्टोरेज सेम है, इसी के साथ दोस्तों परफॉर्मेंस जो है वो भी सेम मिल जाती है। तो ज़्यादातर चीज़ों में दोनों सेम ही हैं, रैम और स्टोरेज भी बराबर है। बस दोस्तों अगर आपको बैटरी ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो आप F13 खरीद सकते हैं, डिज़ाइन आपको थोड़ा ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो आप A13 खरीद सकते हैं। और मेरी राय माने तो दोस्तों कम बजट में 2000 पैसे भी बच जाएंगे आपके, और F13 आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा, इसके अंदर आपको बैटरी ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगी। तो दोस्तों पैसा बचा के F13 लेना ही ज़्यादा बढ़िया रहेगा, मुझे तो यही ज़्यादा अच्छा लगा। और डिज़ाइन की क्वालिटी भी ज़्यादा बढ़िया है क्योंकि स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे, कवर लगा लेंगे दोस्तों। A13 का डिज़ाइन थोड़ा ज़्यादा बढ़िया है, शाइनी है, लेकिन कवर लगा के तो आप यूज़ करेंगे तो दोस्तों F13 भी काफ़ी बढ़िया रहेगा। मुझे तो दोस्तों F13 ज़्यादा बढ़िया लगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दिएगा Whatsapp और फेसबुक पर। और दोस्तों ऑनलाइन जो है कई बार सेल लग जाती है, फ़ोन्स के रेट काफ़ी कम हो जाते हैं, हो सकता है आपको A13 जो है और सस्ता मिल जाए तो फिर तो यही ज़्यादा बढ़िया रहेगा, डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया, ज़्यादा स्लिम है, बस रेट की वजह से दोस्तों मुझे F13 ज़्यादा अच्छा लगा। तो दोस्तों ऑनलाइन जो है कई बार सेल लग जाती है, फ़ोन्स के रेट कम हो जाते हैं। लेफ्ट साइड पर जो दोस्तों ऑप्शन आ रहा है व्यू प्रोडक्ट्स का, उस पर क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।